महिला डॉक्टर के क्लिनिक पर डॉक्टर का मुंह बांधकर पिस्टल की नोक पर लूटपाट करने वाले लुटेरे 12 घंटे में ही गिरफ्तार। नॉर्थ वेस्ट दिल्ली के आदर्श नगर एरिया में 16 फरवरी 2022 को देर शाम महिला डॉक्टर के साथ उसके क्लिनिक में लूटपाट की घटना हुई। महिला डॉक्टर आदर्श नगर में चाइल्ड केयर क्लिनिक चलाती है। अचानक से तीन अनजान लोग क्लिनिक के अंदर आए और उन्होंने डॉक्टर के सिर पर पिस्टल रखने और उसको मारने की धमकी देने लगे। तभी दूसरे शख्स ने टेप के द्वारा डॉक्टर के मुंह को बांध दिया और उसके पॉकेट से उसका मोबाइल फोन निकाल लिया। इसी बीच महिला डॉक्टर की अटेंडेंट महिला और महिला डॉक्टर के पति ने क्लिनिक के बाहर चिल्लाना शुरू कर दिया और आसपास भीड़ भी जमा हो गई। भीड़ और लोगों को इकट्ठा होता देखकर लुटेरों को वहां से भागना पड़ा। पुलिस ने तुरंत टीम का गठन किया, आसपास के सीसीटीवी फुटेज खंगाले और पुलिस को एक कार इस मामले में शामिल दिखाई दी जिस कार में लुटेरे सवार होकर गए थे। वह कार तिमारपुर की संजय बस्ती के एक शख्स के नाम रजिस्टर थी। पुलिस ने तुरंत वहां पर रेड की और वहां से राहुल कुमार नाम के शख्स को पकड़ा, जिसने पूछताछ में अपना जुर्म कबूल कर लिया और उसने बताया कि वो इस मामले में शामिल था। राहुल की पूछताछ के बाद उसके दूसरे साथियों को भी गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने इस मामले में मुकुंदपुर निवासी वेद प्रकाश, तिमारपुर निवासी राहुल, रोहित और अंश को गिरफ्तार कर लिया और इनके पास से एक पिस्टल और चार जिंदा कारतूस, रस्सी, टेप, कटर और महिला डॉक्टर से लूटा गया मोबाइल फोन बरामद कर लिए हैं। साथ ही पुलिस ने इस क्राइम में प्रयोग की गई स्विफ्ट डिजायर कार को भी जब्त कर लिया है।
वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की ऑपरेशंस की टीम ने थाना आदर्श नगर के साथ मिलके एक लेडी डॉक्टर के साथ कल रात को हुई सेंसेशनल रॉबरी की घटना को घटना के 12 घंटे में ही सॉल्व किया और चार रॉबर्स, जिसमें से मेन तीन रॉबर्स और एक कॉन्स्पिरेटर को अरेस्ट किया। जो कॉन्स्पिरेटर वेद प्रकाश था वो डॉक्टर का पेशेंट था और 10 साल से उनके पास अपनी बेटी के ट्रीटमेंट के लिए जा रहा था और उसी ने ही ये प्लानिंग करी लूटने की। और साथ में तीन रॉबर्स को अरेस्ट करा गया है, जो राहुल, रवि और खेमपाल एलियास अंश। कल रात को साढ़े आठ बजे एक पीसीआर कॉल मिली थी कि एक लेडी डॉक्टर के साथ रॉबरी की घटना हुई है। मौके पे पहुंच के जब वेरीफाई करा गया तो पता पड़ा कि लेडी डॉक्टर अपने क्लिनिक में बैठी थी और उनकी जो अटेंडेंट थी, फीमेल अटेंडेंट, अपनी ड्यूटी ख़त्म करके वापस जा रही थी। जब वो बाहर निकली, थोड़ा आगे गई तो उन्होंने देखा कि तीन लड़के पीछे वाले दरवाजे से, क्लिनिक के पीछे के जो रास्ता है उससे एंटर करे और उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया है। उसको ऐसा लगा कि कुछ गलत हो रहा है और इसी को देखते हुए वो फ्रंट डोर से एंटर करी और घर में जाके लोगों को अलार्म किया।
इन द मीन वाइल ये जो रॉबर्स थे ये पूरी तैयारी के साथ गए थे। इन्होंने डॉक्टर का जो माउथ था उसको डॉक्टर टेप से कवर कर दिया, उनको बांधने की भी तैयारी करी और रॉबरी की कोशिश कर रहे थे। वो पूरी तैयारी के साथ गए थे, रस्सी लेके गए थे, कटर लेके गए थे। उन लेडी डॉक्टर को उन्होंने वेपन दिखाया जिसमें सोफिस्टिकेटेड पिस्टल थी उनके पास में और बहुत बड़ा वाला चाकू भी था। वो बहुत घबरा गई, लेकिन जो उनकी नर्स थी, जो फीमेल अटेंडेंट थी, उसकी अलर्टनेस की वजह से लोगों ने चिल्लाना शुरू कर दिया, उनके परिवार वाले पहुंच गए और नेबर्स भी गैदर हो गए। इतने में वो इमीडिएटली जब शोर सुने तो वो पीछे वाले रास्ते से भाग गए, भाग के वो फ़रार हो गए। जैसे ही हमें पता पड़ा, हमने सिचुएशन की ग्रेविटी और सेंसिटिविटी को माइंड में रखते हुए डिफरेंट टीम्स फॉर्म करी। एक टीम हमारी आदर्श नगर थाने की बनी, एक टीम हमारी ऑपरेशंस की बनी और एक एटीओ सुभाष प्लेस के अंदर में एक टीम बनाई गई। डिफरेंट टीम्स ने बहुत मेहनत करी, पूरा सीसीटीवी फुटेज चेक किया। सीसीटीवी फुटेज में देखा कि तीन लड़के एंटर कर रहे हैं, लेकिन रात की वजह से कैमरे की विजिबिलिटी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, तो उसकी वजह से आइडेंटिटी स्टैब्लिश नहीं हो पाई। रूट को एग्जामिन करा गया, possible entry exit routes check करे गए, तो उसमें एक टैक्सी जो थी उस पर डाउट सा हो रहा था। उसका नंबर कैमरे से निकाला गया और उसकी ओनरशिप ट्रेस करी गई। जब ओनरशिप ट्रेस करी तो वो किसी राहुल के नाम पे मिली। आ, वो अपने घर से भागा हुआ था। काफ़ी एफर्ट्स के बाद उसको फिर हमने अप्रीहेंड करा। जब उससे बात हुई तो उसने फिर कन्फेस करा कि उन्होंने रॉबरी करी।